फ्रेंड्स, बोर्ड की यहाँ इस पोजीशन में अभी भी वाइट ने नाइट एक्सचेंज किए हैं नाइट टेक्स एच फाइव करके, और अब ब्लैक की बारी है कि वो इस नाइट एक्सचेंज को कंप्लीट करे। लेकिन ऐसा करने के बाद कोई बहुत ज़्यादा एडवांटेज यहाँ ब्लैक को मिलेगा नहीं। Queen takes H five, queen takes H five, rook takes H five, उल्टा वाइट की पोजीशन यहाँ ज़्यादा डोमिनेटिंग हो जाएगी रुक को डी सेवन स्क्वायर पर ले जाने के बाद। तो ब्लैक के लिए बेस्ट मूव क्या है? अगर आप जो मूव सोच रहे हैं वो नाइट डी फोर है तो कंग्रेचुलेशंस, यहाँ डायरेक्टली क्वीन पर अटैक है। ऑब्वियस है ब्लैक की क्वीन की वजह से यहाँ रुक से नाइट नहीं लिया जा सकता। रुक टेक्स डी फोर का सीधा सा मतलब queen takes C one with check, bishop बीच में लगेगा, देन रुक ई वन, और वाइट यहाँ अपने गेम में ही ट्रैप हो जाएगा। तो वाइट को फिलहाल अपनी क्वीन बचानी होगी। क्वीन टेक्स बी सेवन जैसी कोई ऑप्शन ऑप्ट की जाएगी, लेकिन उसके बाद होगा knight E two check, forking king and rook, king H one, knight takes C one.